गुट मॉर्निंग एंड वेलकम बैक मैं चैनल तो गाइब आज ना अभी सुबा के साड़े पार परिजे हैं और में बनाने वाली हो अर्भी की सब्रीड जासके आप यहां पर देख सकते हैं मैं यहां पर अर्भी को बॉल करके इस तरह से पीसिज में कट कर दिया है और साथ देख से अच्छी से मिक्स कर लेंगे आज़ पर क्या करना है हमें सिल बस कडाई में डाल के चौपना है बहुत ही सिंपल प्रॉस्ज़र के साथ में बनाने वाली हो कडाई को मैंने गरम होने के रख दिया है आज दिखिए कडाई हमारी यहां पर करम हो चुकिया है इसमें जीर, अजवाइन और धन्या के दाने यह हम इसमें डाल देंगे इसे अच्छी तरह से तड़कने देंगे और आप इसमें डाल देंगे यह बॉइल ड़ी और इसमें से मिक्स करेंगे इसे बस अच्छी तरह से मिक्स करें और तीन से चार मिनाट तक छोड़ देंगे गयास के फ्लैंको वहना हाई की आवा है इसे हम अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक पकाएंगी तो चलिए एक बार इसमें चलाते हैं और हमें इसी प्रोसीजर को बार बार विप्पीज करना है तब तक जब तक कि अर्भी हमारी अच्छी तरह से क्रिस्पी न हो जाएं वापस से इसे इस तरह से फैलाएंगे और छोड़ देंगे तो अगें इसे पकते हुए ना पांच मिनाट हो गए हैं यह देखे आप यहां पर देख सकते हैं नीचे लग जया है बस यही मुझे करना था इसको में नीचे लगाना था इसके इतना ज्यादा क्रिस्पी होता है यह देखें और इसे ना अब यह में थोड़ा सा और पकाना है और ज्यादा क्रिस्पी होने तक वापस इसे छोड़ देंगे तो सब्जी को एक बाद फाइनल चेक कर लेते हैं यह रेखें मैंने साड़े पांच बजे सब्जी को पकाना स्टार्ट किया था और अभी छे बजे हैं तो थूरा आदा घंटा लगा है इसे पकने में और आप यहां पर देख सकते हैं अर भी हमारी ना अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुकी है अगर आप इसको इसे और ज्यादा क्रिस् अर्बी की सब्जी हमारी हाँ पर बनकर तयार हुई है और बनाना एकदम सिंपल प्रोसेजर के साथ मैंने इसे बनाया है अब इना मतलब 6 बजे हैं आई कनोट वेट मैं पटा वरसे रूती बनाकर और सालो साल बजे में प्रेटक्वास करूंगी तो है ना कितनी मज़िदा आई उल्ड़ आई प्रोसे बना ऴुदाऊदा प्रोसे बाम सिंपियो आई प्रोसे बनाजा हुआ करूंगी तो है और बगाई